Hello everyone, this is Kundan Kumar, welcome to learning sessions. अगर आप भी iibf certifications की तैयारी कर रहे हो तो हमारे पास IT security का फुल कोर्स अवेलेबल है, जिसके अंडर हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं कॉन्सेप्चुअल वीडियोस जो कि हमारे हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज के मिक्स में अवेलेबल होते हैं। इसी के साथ हम आपको mock test, mega mock test और ई पी डी एफ नोट्स भी प्रोवाइड करते हैं, जिनकी हेल्प से आप इजीली रिवीजन कर सकते हो। और ये जो हमारी लाइव क्लासेस होती हैं वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी मिल जाती हैं। तो अगर आप सिस्टमेटिक मैनर में IT security की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो फटाफट से हमारे कोर्स में एनरोल कर लीजिए। हमारे जो कोर्सेज हैं वो इजीली एक्सेसिबल हैं। अगर आप एक एंड्रॉइड यूजर हो तो I I B F learning centre application download कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर से। और अगर आप एक आईओएस यूजर हो तो माई इंस्टीट्यूट ऐप डाउनलोड कर लीजिए ऐप स्टोर से, और वहाँ पे आपको ऑर्गेनाइजेशन कोड यूज़ करना है जी ई जी के टी। तो फटाफट से इन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और हमारे कोर्सेज में एनरोल कर लीजिए। और अगर आप अभी हमारे कोर्स में एनरोल करते हो तो आपको लगभग 82% का ऑफ मिल जाता है हमारे कोर्सेज पे, जिसके लिए आपको कूपन कोड यूज़ करना है आशीष। तो फटाफट से इस कूपन कोड का यूज़ करके हमारे कोर्स में एनरोल कर लीजिए। और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि हम इसमें एग्जाम से रिलेटेड, क्लासेस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट जो है वो डालते रहते हैं। और अगर आपको भी किसी भी तरह की क्वेरी आती है तो आप इस चैनल पर हमें मैसेज कर सकते हो। तो फटाफट से हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए ताकि कोई इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे मिस ना हो जाए। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाए। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो आज इस लेक्चर में हम लोग software attacks के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर हम मेनली virus क्या होते हैं, malwares क्या होते हैं, इसके ऊपर डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। तो फटाफट से इस सेशन को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि वो भी इस सेशन का बेनिफिट ले सके। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर malware का मतलब समझते हैं कि malware बेसिकली यहाँ पर होते क्या हैं। तो अगर हम सिंपल भाषा में समझे तो malware कुछ यहाँ पर सॉफ्टवेयर होते हैं, कोड होते हैं, जिनको बनाया जाता है कंप्यूटर सिस्टम या फिर नेटवर्क सिस्टम को नुकसान पहुंचाने के लिए। अभी नुकसान कैसे पहुंचाते हैं, तो जनरली देखो जो अटैकर्स होते हैं वो क्या करते हैं, किसी ना किसी तरीके से ये जो malwares होते हैं उनको हमारे कंप्यूटर सिस्टम या फिर नेटवर्क सिस्टम के अंडर एंटर करवा देते हैं। उसके बाद जो हमारा कंप्यूटर और नेटवर्क सिस्टम है वो सही तरीके से काम नहीं करता और इसका फायदा उठा के जो हमारा अटैकर होता है वो अनऑथराइज तरीके से हमारे कंप्यूटर और नेटवर्क सिस्टम के अंदर एक्सेस पा जाता है, जिससे वो हमारे डाटा और information को नुकसान पहुंचाता है। क्लियर है आपको? अगर आप इसका यहाँ पर मीनिंग देखो तो मीनिंग में क्या लिखा है, this is the software और कोड। ठीक है, ये क्या है, कुछ सॉफ्टवेयर कोड होते हैं जिनको इंटेंशनली बनाया जाता है हमारे कंप्यूटर सिस्टम या फिर नेटवर्क को डैमेज करने के लिए, डिस्टर्ब करने के लिए या फिर अनऑथराइज एक्सेस को गेन करने के लिए। क्लियर है? ये क्या था हमारा malware का मीनिंग। अब बात करते हैं फीचर्स ऑफ malware. ठीक है, अगर हम malware को और अच्छे से समझे तो क्या-क्या बातें, इंपॉर्टेंट बातें उसके अंदर होती हैं। तो पहला इंपॉर्टेंट फीचर क्या है, मैलिशियस इंटेंट। ठीक है, malware को यूज करने का और बनाने का जो इंटेंशन होता है वो मैलिशियस होता है।
मेलिशियस इंटेंट का मतलब होता है कि हम किसी को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। अब जनरली देखो जो अटैकर है वो malware का यूज करके दूसरे पर्सन को अटैक करता है, उसके ऊपर अटैक करता है और उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, ठीक है। तो हमारा जो इंटेंशन है malware के पीछे वो क्या है, मेलिशियस होता है। क्लियर है। अभी नुकसान किसी भी तरीका का हो सकता है, जैसे कि हमारा जो सिस्टम की security है उसे हम कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, या फिर डाटा को जो है चुरा सकते हैं, या फिर नॉर्मल ऑपरेशंस को भी डिस्टर्ब कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, कंसीलमेंट, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट फीचर होता है malware. कंसीलमेंट का मतलब है अपने आप को छुपा के रखना। देखो जब भी किसी सिस्टम के अंदर malware एंटर करता है तो वो अपने आप को छुपा के रखता है। हमारे सिस्टम के अंदर वो प्रेजेंट भी रहता है पर हमें पता ही नहीं चल पाता। क्यों नहीं पता चल पाता? क्योंकि उन्होंने स्ट्रॉन्ग इंक्रिप्शन उसके ऊपर की होती है जिससे ये हाइड रहता है। जब तक ये अपना काम करना शुरू नहीं कर देता तब तक हम इसको आइडेंटिफाई कर ही नहीं सकते, इतनी स्ट्रॉन्ग इंक्रिप्शन की जाती है। नेक्स्ट क्या है, डाटा थेफ्ट और डिस्ट्रक्शन। तो ये डाटा को जो मेनली अटैक्स होते हैं वो डाटा से रिलेटेड ही होते हैं, मतलब कि डाटा को या तो चुराना होता है या फिर डाटा को डैमेज करना होता है, उसको पूरा खत्म कर देना होता है, उसकी डिस्ट्रक्शन करनी होती है। उसके बाद क्या है, रिमोट कंट्रोल। अब जो हमारा अटैकर है, ठीक है, वो यहाँ पर किसी रिमोट रिमोट लोकेशन से भी malware को कंट्रोल कर सकता है और उसकी हेल्प से हमारे सिस्टम को नुकसान पहुंचा सकता है। मतलब कि ऐसा नहीं है कि जो अटैकर है उसको malware के पास ही होना चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है, वो किसी रिमोट लोकेशन से भी उसको कंट्रोल कर सकता है अपने सिस्टम से। नेक्स्ट बात करते हैं ऑब्जेक्टिव ऑफ malware. हम malware को क्यों बनाते हैं, क्यों उसको यूज करते हैं, क्या ऑब्जेक्टिव होता है। तो पहला होता है डाटा थेफ्ट, ठीक है, हमें डाटा चुराना है। जो सेंसिटिव डाटा है जैसे कि पर्सनल information हो गया, क्रेडिट कार्ड नंबर हो गया, ठीक है, इनको हमें यहाँ पे चुराना है। अब इसको चुराने का मेन पर्पस आप लोगों को पता है कि फ्रॉड वगैरह करने हैं। उसके बाद क्या है, फाइनेंशियल गेन, किसी भी तरह का फाइनेंशियल गेन होता है। अब कई सारे malwares ऐसे होते हैं ना जिसके अंदर जो हमारे अटैकर्स होते हैं वो अपने जो विक्टिम्स होते हैं जिनके सिस्टम को उन्होंने हैक किया होता है, ठीक है, उनसे पैसे डिमांड करते हैं। फिरौती एक तरह की आप कह सकते हो कि जैसे एक किसी को किडनैप कर लेते हैं, फिरौती मांगते हैं, तो ऐसे ही हमारे सिस्टम को एक तरीके से किडनैप कर लेते हैं और फिरौती मांगते हैं, फाइनेंशियल गेन भी चाहते हैं। उसके बाद क्या है, सिस्टम कॉम्प्रोमाइज, हमारे सिस्टम को कॉम्प्रोमाइज करना, हमारे सिस्टम को कॉम्प्रोमाइज करके उसके ऊपर अपना पूरा कंट्रोल रख लेते हैं और उसको अपने हिसाब से चलाते हैं, ठीक है, अपने हिसाब से मैसेजेस भेजते हैं, अपने हिसाब से डाटा को चुराते हैं, सब कुछ अपने हिसाब से करते हैं। उसके बाद क्या है, एस्पियोनेज। तो एस्पियोनेज का मतलब होता है ऑनलाइन स्पाई, यानी कि हम ऑनलाइन तरीके से एक तरह से नजर रख रहे हैं उनके ऊपर कि वो पर्सन क्या कर रहा है, उसका सिस्टम में क्या क्या information है, वो कैसे काम करे, उसके ऊपर हम ध्यान रखते हैं। उसके बाद क्या है, डिस्ट्रप्शन, यानी कि जो नॉर्मल ऑपरेशंस है हमारे सिस्टम के नेटवर्क्स के, उन्हें हमें डिस्टर्ब कर देना, उन्हें रोक देना है ताकि सामने वाला पर्सन सही तरीके से काम कर ही ना पाए। उसके बाद बात करते हैं टाइप्स ऑफ malwares, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट हमारा यहाँ पर टॉपिक है, टाइप्स ऑफ malwares, ठीक है।
malwares हमारे कितने टाइप्स के होते हैं। तो पहला जो टाइप है वो क्या है, virus, ठीक है। तो बेसिकली ऊपर मैंने आपको बताया था कि हम लोग virus और malwares के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो virus बेसिकली क्या है, एक तरह का malware ही है, ठीक है। malware की एक टाइप होती है हमारे यहाँ पर virus, ठीक है। दो चीजें आपने नहीं समझनी, ये malware ही होता है, ठीक है। हमने अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से malwares को अलग-अलग टाइप्स में डिवाइड कर दिया, जिसके में से पहला जो टाइप है वो virus है। अब virus बेसिकली क्या होता है, एक प्रोग्राम होता है या फिर एक कोड होता है जो कि किसी फाइल के जरिए, किसी के फाइल के साथ में मिलकर हमारे सिस्टम के अंदर एंटर कर जाता है और उसके बाद हमारे सिस्टम को नुकसान पहुंचाता है। virus की एक खासियत होती है कि जो virus है वो इंडिपेंडेंटली एक्ट नहीं कर सकता, मतलब कि अगर उसे हमारे सिस्टम के अंदर एंटर करना है तो उसे पहले एक होस्ट ढूंढना पड़ेगा। होस्ट मतलब कि पहले उसे किसी फाइल के साथ जो है अटैच होना पड़ेगा या फिर किसी प्रोग्राम के साथ अटैच करना होगा और उस फाइल और प्रोग्राम के जरिए ही हमारे कंप्यूटर सिस्टम के अंदर वो एंटर कर सकता है। जैसे एग्जाम्पल के मान के चलो, जैसे एग्जाम्पल के मान के चलो हमारा यहाँ पर एक ए पर्सन है और एक यहाँ पर बी पर्सन है। तो ए पर्सन ने एक यहाँ पर virus बनाया ताकि वो बी पर्सन के सिस्टम को जो है कॉम्प्रोमाइज कर सके, ठीक है। अब ये जो virus है ना वो यहाँ पर बी के कंप्यूटर में सीधा-सीधा नहीं जा सकता, इसको एक होस्ट चाहिए। तो इसने पता लगाया कि जो बी पर्सन है ना वो जनरली जो है उसको म्यूजिक पसंद है, उसे म्यूजिक पसंद है, तो वो एक साइट है उसने आइडेंटिफाई कर लिया था, वहाँ से म्यूजिक को डाउनलोड करता है। तो इसने क्या किया, इस virus को, इस virus को उस म्यूजिक फाइल के साथ जो है अटैच कर दिया, ठीक है, कोडिंग वगैरह की, जिससे क्या हुआ कि ये जो virus है वो उस म्यूजिक का, ठीक है, उस म्यूजिक का एक हिस्सा बन गया। और जैसे ही बी ने उस म्यूजिक को डाउनलोड किया तो ये जो virus है इस म्यूजिक फाइल के जरिए इसके अंदर जो है, इसके कंप्यूटर के अंदर एंटर कर जाता है। क्लियर है? तो ये हमारे बेसिकली अब ये करते क्या है, जब एंटर कर जाते हैं तो उसके बाद बेसिकली ये हमारे सिस्टम को सही तरीके से वर्क नहीं करने देते, हमारे डाटा को चुरा लेते हैं या फिर उसको डैमेज कर देते हैं, ठीक है। तो कई सारे एक्शंस यहाँ पर किए जाते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि डाटा को डिलीट करना है, सेंसिटिव डाटा को चुराना है या फिर उसको इंस्टेबल बना देना हमारे सिस्टम को। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं वॉर्म। तो ये हमारी दूसरी टाइप है यहाँ पर malware की। अब वॉर्म बेसिकली क्या होते हैं, तो वॉर्म भी कुछ यहाँ पर सॉफ्टवेयर होते हैं, कोड होते हैं, ठीक है। अब वॉर्म्स की जो खासियत होती है वो ये होती है कि ये इंडिपेंडेंटली एक्ट करते हैं, यानी कि अगर हमें इस, इस, इसको हमारे सिस्टम के अंदर एंटर करना है तो इसे किसी फाइल या फिर प्रोग्राम की जरूरत नहीं है, ये अपने आप से ही हमारे सिस्टम में जो है वो एंटर कर जाता है। क्लियर है? और दूसरी खासियत इसकी बताऊं तो वॉर्म की खासियत क्या है कि अपने आप को कई गुना बढ़ा देता है, यानी कि जैसे ही आपके कंप्यूटर के अंदर एक वॉर्म बढ़ा तो वो कुछ ही टाइम के अंदर एक से हंड्रेड हो जाता है, फिर हंड्रेड से वन थाउजेंड हो जाता है, फिर वन थाउजेंड से टेन थाउजेंड हो जाता है। तो ये दो इंपॉर्टेंट खासियत आपको याद रखनी है जो इसको virus से थोड़ा सा जुदा करती है। पहले ये कि इसे किसी फाइल या फिर प्रोग्राम की जरूरत नहीं पड़ती, ये इंडिपेंडेंटली हमारे सिस्टम के अंदर एंटर कर जाता है। और दूसरा ये कि ये अपने आप ही बढ़ता जाता है, ये अपने आप को कई गुना जो है वो बढ़ा देता है। जैसे एग्जाम्पल के मान के चलो, ठीक है, यहाँ पर एक ए पर्सन था, ठीक है, उसने क्या किया, एक वेबसाइट पे विजिट किया, क्या किया, वेबसाइट पे विजिट किया।
वहाँ पर वेबसाइट पे एक लिंक था जो कि सिक्योर नहीं था, उसने उस लिंक पे क्लिक किया और जैसे ही उस लिंक पे क्लिक किया ये जो वॉर्म है वो यहाँ पर इसके कंप्यूटर के अंदर में जो है आ गया। तो यहाँ पर कोई एडिशनल फाइल नहीं डाउनलोड की, बस एक लिंक पे क्लिक किया और उससे वॉर्म इसके कंप्यूटर में आ गया। तो ये क्या कहलाएगा, ये जो virus आएगा, ये malware जो आएगा वो हमारा वॉर्म जो है वो कहलाएगा। अब ये हमारे सिस्टम को नुकसान कैसे पहुंचाता है, तो जैसे मैंने आपको बताया था कि ये क्या करता है कि अपने आप को कई गुना बढ़ा लेता है। अब जब ये कई गुना बढ़ जाता है ना तो इसका जो लोड है वो हमारे कंप्यूटर सिस्टम की मेमोरी पे पड़ता है। जैसे आप लोग को पता है कि कंप्यूटर में काम करने के लिए मेमोरी की रिक्वायरमेंट होती है, तो जैसे जैसे मेमोरी के ऊपर लोड पड़ता है हमारा कंप्यूटर जो है वो उस उसके ऊपर लोड पड़ता है, वो अपना काम सही ढंग से नहीं कर पाता, वो स्लो डाउन हो जाता है। तो वॉर्म जो है वो बेसिकली हमारे सिस्टम को काम करने से रोकता है। नेक्स्ट बात करते हैं ट्रोजन हॉर्स की। क्या है? ट्रोजन हॉर्स। अब ट्रोजन हॉर्स क्या होते हैं? तो ट्रोजन हॉर्स ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि यहाँ पर दिखने में कुछ और होते हैं पर असलियत में कुछ और होते हैं। जैसे आपने कई बार देखा होगा कुछ लोग होते हैं वो देखने में कुछ और होते हैं पर जब हम उनको जानते हैं तो वो अंदर से कुछ और ही निकलते हैं। तो ऐसा ही हमारे यहाँ पर सॉफ्टवेयर होता है ट्रोजन हॉर्स, ठीक है। जब आप इसको देखते हो, मतलब कि किसी साइट पे इसे देखते हो, तो ये जो सॉफ्टवेयर होता है ना वो काफी सिक्योर आपको लगता है, ठीक है, और यूजफुल लगता है, यानी कि कहीं से किसी एंगल से नहीं लग रहा होता कि ये हमारे किसी सिस्टम को यहाँ पर नुकसान पहुंचा सकता है। जैसे एग्जांपल के मान के चलो एक गेम है, ठीक है, आपने एक गेम यहाँ पर जो है देखी, एक वेबसाइट के ऊपर गेम जो है वो शो हो रही थी। अब ये जो गेम है वो देखने में लग रही है नॉर्मल गेम है, सिक्योर है, आप इसको खेलोगे, यूजफुल रहेगा, आपको किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा। पर जैसे ही आप इस गेम को डाउनलोड करोगे, आप जैसे इस गेम को डाउनलोड करोगे तो ये अपना असली रंग जो है वो दिखाना स्टार्ट कर देता है। यानी कि आपको लगता है कि आप गेम खेल रहे हो, ठीक है, ऐसा नहीं है कि गेम नहीं खिलवाता, गेम खेल रहे हो, पर उसके बैक एंड में ये अपना काम भी करता रहता है, हमारे सिस्टम को खोखला कर देता है। तो कहने का मतलब क्या है कि ट्रोजन हेयर सॉफ्टवेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो कि देखने में हमें हार्मलेस लगता है, सिक्योर लगता है, यूजफुल लगता है, पर असलियत में जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारे सिस्टम के लिए काफी नुकसानदायक होता है। तो ये सॉफ्टवेयर ऐसे किसी सिस्टम के जरिए एंटर नहीं करता, बल्कि हम इसको खुद से डाउनलोड करते हैं और जैसे हम इनको डाउनलोड करते हैं तो वो हमारे सिस्टम के अंदर, अंदर जो है एंटर कर देता है। जैसे दो सॉफ्टवेयर में, दो malware हमने बात की तो वो क्या है, गलती से एंटर कर जाते हैं, पर यहाँ पर क्या हो रहा है, हम सॉफ्टवेयर को खुद से डाउनलोड कर रहे हैं क्योंकि हमें गलत फहमी है कि ये जो सॉफ्टवेयर है वो सही है। अब इस सॉफ्टवेयर का नाम ट्रोजन हॉर्स कैसे पड़ा, इसकी भी एक इंटरेस्टिंग यहाँ पर जो है स्टोरी है जो मैं शेयर करना चाहूंगा आपके साथ। तो प-, पहले जमाने में एक पुरानी स्टोरी है कि हमारे यहाँ पे जो ग्रीक थे, ठीक है, यहाँ पे जो ग्रीक थे और जो ट्रॉय थे वो आपस में उनकी यहाँ पर वॉर छिड़ी हुई थी, ठीक है। अब जो ग्रीक थे ना वो ट्रॉय के अंदर घुसना चाहते थे, पर ट्रॉय के बाहर एक बहुत बड़ा दरवाजा था जिसको तोड़कर अंदर घुसना बहुत मुश्किल था, जिसकी वजह से जो ग्रीक है ना वो ट्रॉय के अंदर जो है, ट्रॉय शहर के अंदर नहीं जा पा रहे थे। तो ग्रीक वालों ने एक स्कीम बनाई, उन्होंने क्या किया, एक बहुत बड़ा लकड़ी का घोड़ा बनाया, ठीक है। अब मुझे घोड़ा बनाना यहाँ पर आता नहीं है, तो मान के चलो ये हमारा लकड़ी का यहाँ पर जो है घोड़ा है।
ठीक है, बहुत बड़ा लकड़ी का घोड़ा यहाँ पर बनाया, ठीक है। और वो जो घोड़ा था वो अंदर से खोखला था। उन्होंने क्या किया, अपने सिपाही जो है इस घोड़े के अंदर डाल दिया और वहां से चले गए। अब जो ट्रॉय निवासी थे वो आए, ठीक है, उनके जो सिटीजन थे वो आए, उन्होंने देखा कि बहुत बड़ा घोड़ा है, उन्हें लगा सिंपल घोड़ा है, तो उन्होंने क्या किया, इसको अपने कंट्री के अंदर, अपने जो बॉर्डर है उसके अंदर जो है ले गए, अपने शहर के अंदर ले गए। जैसे ही राइट रात हुई, जैसे ही रात हुई तो ये सिपाही इस घोड़े में से निकले और उन्होंने गेट खोल दिया और सारे के सारे जो सिपाही थे ग्रीक के वो ट्रॉय शहर के अंदर जो है एंटर करके और वो वॉर जीत गए। और इसी से, इसी से जो है इसका नाम ट्रोजन हॉर्स पड़ गया, क्योंकि देखो ये जो हॉर्स है, ये जो घोड़ा था, ये देखने में लकड़ी का घोड़ा था, पर असलियत इसकी कुछ और थी, इसमें कुछ और था। ऐसे ही हमारा यहाँ पर ट्रोजन सॉफ्टवेयर भी होता है। नेक्स्ट वो क्या है, स्पाईवेयर, ठीक है। अब स्पाई का मतलब क्या होता है, किसी के ऊपर नजर रखनी है, ठीक है, स्पाई करना है, जासूसी करनी है, ठीक है। तो स्पाईवेयर ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जिसकी हेल्प से हम किसी के ऊपर नजर रख पाते हैं, किसी की जासूसी करते हैं, ठीक है, ताकि उससे जुड़ी जो इंपॉर्टेंट information है उसको हम यहाँ पर जो है सीक्रेट तरीके से चुरा सके और उसको किसी थर्ड पार्टी को सेल कर पैसा कमा सके। तो स्पाईवेयर को हम बेसिकली क्या करते हैं, किसी ना किसी तरीके से सिस्टम के अंदर डाउनलोड करवा देते हैं, उसके बाद उस सिस्टम के अंदर जो भी एक्टिविटीज की जाती है उसके बारे में हमें पता लगता रहता है, ठीक है, जिससे हम information को चुरा लेते हैं। अब जो स्पाईवेयर है उससे जो नुकसान है वो यही होता है कि हमारी जो प्राइवेसी होती है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। हर पर्सन को अपनी प्राइवेसी का हक होता है, पर इनकी वजह से, इन सॉफ्टवेयर की वजह से उनकी प्राइवेसी खत्म हो जाती है, जिसका नुकसान उनको आगे देखना पड़ता है। नेक्स्ट देखो हमारा क्या है, एडवेयर, ठीक है। अब जो एडवेयर यहाँ पर malware है, इसका यूज किया जाता है एडवर्टाइजमेंट दिखाने के लिए। जो हमारा अटैकर होता है वो किसी ना किसी तरीके से हमारे सिस्टम के अंदर एडवेयर सॉफ्टवेयर को डाल देता है और उसके बाद ये जो एडवेयर होता है वो क्या करता है, हमारी जो ब्राउजिंग हिस्ट्री होती है, जो भी हम सर्च वगैरह करते हैं, उनके ऊपर निगरानी रखता है और उसके हिसाब से हमें ऐड दिखाता है, जिससे इनकी यहाँ पर जो है वो सेल होती है। अब इस एडवेयर का नुकसान क्या है कि इससे हमारी जो प्राइवेसी होती है वो खत्म हो जाती है और जो हमारी इंपॉर्टेंट information होती है उनके लीक होने का खतरा होता है। अभी जो एडवेयर है वो हमारे सिस्टम के अंदर आते कैसे हैं, तो जनरली देखो जितने भी malwares होते हैं, जितने भी virus होते हैं, वो जनरली हमारे सिस्टम के अंदर कैसे आते हैं, फ्री सॉफ्टवेयर के जरिए। आपको बहुत सारे फ्री सॉफ्टवेयर यहाँ पर मिलते होंगे। तो हमारे जो अटैकर्स होते हैं वो इन फ्री सॉफ्टवेयर के अंदर हमारे जो malwares होते हैं उनको भी अटैच कर देते हैं, ताकि वो हमारे सिस्टम में जैसे ही हम सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करें, ये malwares भी हमारे सॉफ्टवेयर के अंदर, हमारे कंप्यूटर सिस्टम के अंदर आ जाते हैं। नेक्स्ट वो क्या है, बॉटनेट। बॉटनेट बेसिकली क्या होता है, नेटवर्क ऑफ कॉम्प्रोमाइज्ड कंप्यूटर्स, ठीक है। मतलब कि एक कॉम्प्रोमाइज कंप्यूटर का जो नेटवर्क है, कॉम्प्रोमाइज कंप्यूटर का मतलब है जिसको अटैकर ने पहले ही अटैक कर दिया है, उसको अपने कंट्रोल में ले लिया है, ठीक है। जैसे एग्जांपल के मान के चलो ए पर्सन है, उसने यहाँ पर एक कंप्यूटर का नेटवर्क था जिसके अंदर टेन कंप्यूटर्स थे, ठीक है, वो एक दूसरे से साथ इंटरकनेक्टेड थे। उसने क्या किया, malware का यूज करके इन तीनों के ऊपर अपना कंट्रोल ले लिया, मतलब कि तीनों सारे सारे जो कंप्यूटर हैं उसके अंदर malware डाल दिया और अब इसके कंप्यूटर के ऊपर इनका यहाँ पर इस पर्सन का पूरा कंट्रोल है, ठीक है।
अब ये जो नेटवर्क है ना कंप्यूटर का, इसी को हम क्या कहते हैं, बॉटनेट। अब जो अटैकर होता है वो क्या करता है, इन बॉटनेट के जरिए, यानी कि जो कंप्यूटर है इनके जरिए जो है सिस्टम के ऊपर अटैक करता है। क्लियर है आपको? तो यहाँ पर आप मीनिंग देखोगे, it is a network of compromise computer. ये कॉम्प्रोमाइज कंप्यूटर का एक नेटवर्क होता है जो कि एक सेंट्रल एंटिटी, सेंट्रल एंटिटी कौन है, जिसको हम बोट मास्टर कहते हैं, और जनरली ये अटैकर होता है। अब ये जो बॉटनेट है इसकी हेल्प से जो हमारा अटैकर है वो कई तरह के यहाँ पर मैलिशियस एक्शंस परफॉर्म करता है, जैसे कि स्पैम मैसेजेस भेजता है, डाटा को चुराता है, या फिर malware को और इंस्टॉल यहाँ पर और सिस्टम में इंस्टॉल वगैरह करता है। नेक्स्ट बात करते हैं रैंसमवेयर की। नेक्स्ट है हमारे यहाँ पर रैंसमवेयर, ठीक है। अब रैंसमवेयर क्या होता है, तो जनरली देखो ये ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जिसके जरिए हमारे जो अटैकर्स होते हैं वो हमारे सिस्टम, ठीक है, हमारा जो कंप्यूटर सिस्टम है या फिर किसी हमारी किसी फाइल को ब्लॉक कर देते हैं, ठीक है। मतलब कि अगर ये सॉफ्टवेयर हमारे सिस्टम के अंदर इंस्टॉल कर दिया जाए तो अटैकर इन malwares की हेल्प से, इन सॉफ्टवेयर की हेल्प से हमारे सिस्टम को, पूरे के पूरे सिस्टम को ही ब्लॉक कर देता है, जिसकी वजह से हम सिस्टम के अंदर एक्सेस नहीं कर पाते हैं और हमारा जो इंपॉर्टेंट डाटा होता है, information होता है, वो यहाँ पर उसका लॉस हो जाता है। या फिर एक पर्टिकुलर फाइल को भी ब्लॉक किया जा सकता है जो कि हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो। अब जो अटैकर है वो इन फाइल को ब्लॉक करके क्या करता है, जो हमारे विक्टिम्स होते हैं, ठीक है, जिनके कंप्यूटर सिस्टम को हैक किया जाता है, उनसे फिरौती मांगता है। फिरौती मतलब उनसे पैसे मांगता है ताकि वो इसको यहाँ पर ओपन कर सके। जैसे मैंने पहले भी एग्जांपल दी थी आपको कि पहले किडनैपिंग कर ली, तो एक तरीके से इसने आपके कंप्यूटर सिस्टम को किडनैप कर लिया, आपकी फाइल को किडनैप कर लिया और उसको छोड़ने के बदले में वो आपसे पैसे मांगता है और आपको पैसे देने ही पड़ते हैं क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट फाइल्स यहाँ पर होती है और वो देख के ही उनको ब्लॉक जो है वो करता है। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं रूट किट्स की। क्या है? रूट किट्स। अब रूट किट्स क्या होते हैं, तो ये ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि दूसरे malware को हाइड करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि जो malwares होते हैं वो जनरली क्या होते हैं, हार्ड हाइड रहते हैं, मतलब कि हमारे सिस्टम में वो होते हैं पर हमें उसके बारे में पता ही नहीं लग पाता जब तक वो अपना काम नहीं कर देते। अब ये हो कैसे पाता है, तो इसमें से जो रूट किट है वो यहाँ पर इनकी हेल्प करता है। जो रीड रूट किट्स होता है वो यहाँ पर जो बाकी malware सॉफ्टवेयर होते हैं उनको हाइड करके रखने में हेल्पफुल होता है, ठीक है। इनको छुपा के रखता है ताकि जो हमारा पर्सन है, जो सिस्टम का ऑनर है, उसे पता ही नहीं चल सके कि हमारे सिस्टम के अंदर malwares है, virus है, और इनको रिमूव करना भी काफी मुश्किल होता है। नेक्स्ट बात करते हैं हाईजैकर्स की। अब हाईजैकर्स क्या होते हैं, तो इसके अंदर जो अटैकर्स होते हैं वो क्या करते हैं, हमारे जो ब्राउजर होते हैं, जो हमारा ब्राउजर होता है उसको हैक कर लेते हैं। हैक करने का मतलब कि ब्राउजर के उनके ऊपर, ब्राउजर के ऊपर उनका पूरा कंट्रोल है, ब्राउजर की जो सेटिंग्स वगैरह हैं, ठीक है, उनको ये अपने हिसाब से चेंज कर लेते हैं। और जनरली जो हाईजैकर है वो क्या करते हैं, आ, हमारे ब्राउज़र को हैक करके हमें जो है ऐसी वेबसाइट के ऊपर एक्सेस करवाते हैं जिस पे वो चाहते हैं, यानी कि जिन वेबसाइट पे जाकर उनका फ़ायदा होगा या फिर हमारा नुकसान होगा, उन वेबसाइट से पे हमें यहाँ पर जो है वो भेजते हैं, जिससे अल्टीमेटली हमारा नुकसान जो है वो हो जाता है। क्लियर है? तो ये बिना हमें बताए, यानी कि जो हमारा पर्सन है, यूज़र है, उसको बिना बताए उसकी ब्राउज़र की सेटिंग्स को मॉडिफाई कर देते हैं, चेंज कर देते हैं, ताकि वो अपनी मनचाही वेबसाइट पे उसे एक्सेस करवा सके। नेक्स्ट क्या है? फास्ट फ्लक्स इन डीएनएस। ठीक है, क्या है हमारा फास्ट फ्लक्स इन डीएनएस? तो डीएनएस का फुल फॉर्म क्या होता है? डोमेन नेम सिस्टम। अब ये डोमेन नेम क्या होता है? तो जनरली देखो, कोई भी वेबसाइट हो, कोई भी हमारी यहाँ पर वेब सर्वर हो, ठीक है, वेब सर्वर हो, उसका एक डोमेन नेम होता है। क्या होता है यहाँ पर? डोमेन नेम होता है। जैसे आपने देखा होगा ना, अमेज़न डॉट कॉम हो गया, चाहे हमारा यहाँ पर फ्लिपकार्ट डॉट फ्लिपकार्ट डॉट कॉम हो गया, तो ये सारे क्या होते हैं? डोमेन नेम होते हैं और हम, हम इनको उसी नाम से यहाँ पे जो है वो जानते हैं। अब हर डोमेन नेम जो भी, हर हमारी यहाँ पे जो वेबसाइट होता है उसका एक डोमेन नेम होता है और उसके साथ एक आईपी एड्रेस जो है वो अटैच होता है। अब इस आईपी एड्रेस से हम यहाँ पर वेब सर्वर और वेबसाइट को यहाँ पर आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि ये बेसिकली वेबसाइट कहाँ से ऑपरेट की जा रही है, वेब सर्वर कहाँ से ऑपरेट किया जा रहा है। अब क्या होता है कि हमारे जो अटैकर होते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ पर fast and flux in DNS system के अंदर जो अपना IT IP address होता है उसको बार बार चेंज करते रहते हैं, मतलब कि मिनटों सेकंडों में अपने आईपी एड्रेस को चेंज कर देते हैं, जिससे क्या होता है अल्टीमेटली इनको आइडेंटिफाई करना काफ़ी यहाँ पर मुश्किल होता है। आपने कई बार टीवी में भी देखा होगा, जो हमारे एथिकल हैकर्स बैठे होते हैं, जो ट्रैक कर रहे होते हैं, तो वो यही बोलते हैं कि वो आईपी एड्रेस बार बार चेंज कर रहा है, उसको हम ट्रैक नहीं कर पाते। उसके पीछे रीज़न यह होता है कि आईपी एड्रेस चेंज होने से क्या होता है कि हम उसका जो एग्जैक्ट लोकेशन है वो फाइंड आउट कर ही नहीं पाते हैं। तो फास्ट एंड फ्लक्स का जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो यही होता है कि जो साइबर क्रिमिनल्स है वो यहाँ पर अपनी आइडेंटिटी को छुपा लेते हैं, जिससे मैलिशियस एक्टिविटी और वेबसाइट को रोकना काफी मुश्किल यहाँ पर जो है हो जाता है। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं जियोस। ठीक है, यहाँ पर क्या है? जियोस। अब जियोस बेसिकली यहाँ पर क्या होता है, तो ये जो अटैक है वो मेनली हमारे जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होती है, जैसे कि जो बैंक्स हो गई, वहां पर यूज किया जाता है। अब इस सॉफ्टवेयर की हेल्प से जो हमारा अटैकर है वो क्या करता है, जो बैंक की यूजर ऑथेंटिकेशन के जो मेथड्स होते हैं ना, उनको डिफीट कर देता है। अब जैसे आप लोगों को पता है कि बैंक के अंदर कोई भी ट्रांजैक्शन करनी हो तो पहले आइडेंटिफिकेशन की जाती है कि क्या ये वही पर्सन है जिसका अकाउंट है हमारे पास, तो उसके लिए कई सारे यहाँ पर मेथड्स होते हैं, जैसे कि लॉगिन हो गया, पासवर्ड हो गया, आईडी हो गया, कस्टमर आईडी हो गया, ये सारी चीज़ें हो गई। तो जो जूस है वो यहाँ पर क्या करता है, जो, जो ये जो मेथड्स होते हैं लॉगिन वगैरह के, इसे डिफीट कर देता है, जिससे हमारा जो अटैकर है वो अनऑथराइज तरीके से बैंकों के अंदर अकाउंट्स में एक्सेस पाता है और यहाँ पर जो अमाउंट वगैरह होती है उसको चुरा लेता है, बैंक को खाली कर देता है।
नेक्स्ट बात करते हैं why cyber criminals target data over money. जैसे मैंने आपको बताया था शुरुआत में ही आपको मैंने बताया था कि जो अटैक्स होते हैं उनका जो मेन पर्पस होता है वो डाटा को चुराना होता है या फिर डाटा को डैमेज करना होता है। पैसे वैसे पे वो ज़्यादा ध्यान नहीं देते, ठीक है, पैसे वैसे कुछ होते हैं पर ज़्यादातर जो अटैक्स होते हैं वो डाटा को रिलेटेड होते हैं, क्योंकि आज के टाइम में मनी से ज़्यादा डाटा महँगा है। लोग पैसे देकर डाटा को खरीदते हैं, ठीक है। अब ऐसा क्यों होता है वो हम जानते हैं। सबसे पहले देखो क्या है, dynamic nature of stolen data. अब ये डाटा आप चुराते हो, यानी कि जो अटैकर चुराता है वो डायनामिक होता है, आप इसको किसी भी पर्पस के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है। अगर आपने यहाँ पर डाटा चुरा लिया है तो डाटा जिससे भी रिलेटेड हो, ठीक है, उस डाटा को आप बहुत सारे कामों के लिए यूज कर सकते हो, पैसे को इतना यूज नहीं कर सकते। उसके बाद क्या है, ease of replication. Ease of replication का मतलब है कि ये कभी खत्म नहीं होते, पैसे तो खत्म हो जाएँगे पर ये क्या है, इस डाटा का यूज करके हम बार बार इसका यूज कर सकते हैं, कभी किसी और काम के लिए, कभी किसी और काम के लिए, कभी किसी और काम। उसके बाद क्या है, ग्रेजुअल डिटेक्शन। अब देखो क्या होता है, जब आप पैसे को चुराते हो, कोई भी पर्सन पैसा को चुराता है, स्टोलन करता है, तो उससे डिटेक्ट करना आसान होता है। उसका सीरियल नंबर हो गया, ठीक है, इन सब चीज़ों से डिटेक्ट किया जाता है, पर डाटा को ऐसे डिटेक्ट नहीं किया जाता। नेक्स्ट क्या है, cascading effect. Cascading effect के अंदर क्या होता है, देखो जब हम कोई डाटा चुरा लेते हैं ना, तो उस डाटा से हम और डाटा इकट्ठा कर सकते हैं। जैसे कि अगर मान के चलो हमने सिस्टम को हैक किया और अनऑथराइज तरीके से एक्सेस पा लिया, अब एक्सेस पाने के बाद जिस डाटा को हमने एक्सेस किया उस डाटे से हम आगे और एक्सेस पा सकते हैं, उससे आगे और एक्सेस पा सकते हैं, मतलब कि डाटा के यूज करके हम और डाटा भी यहाँ पे जो है वो चुरा सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं trust and security in bank. तो बैंकों के अंदर बहुत सारा डाटा पड़ा है, वहाँ पर security मेंटेन करनी काफी जरूरी होती है, ठीक है। अब देखो जो डाटा है हमारे कस्टमर का, उनका पैसा भी है, उनका डाटा भी है, तो कस्टमर तभी अपने बैंक के पास आता है जब उसको बैंक के ऊपर पूरा ट्रस्ट होता है। कि दो इंपॉर्टेंट चीजें, पैसा और डाटा, प्राइवेसी काफी इंपॉर्टेंट चीजें, वो बैंक के पास रख के जाता है बैंक के भरोसे। तो बैंक के लिए जरूरी होता है कि वो अपने डाटा और पैसे को संभाल के रखे, सेफ्टी उसकी पूरी बरकरार रखे, क्योंकि अगर एक बार ट्रस्ट ब्रीच हुआ ना तो बैंक की रेपुटेशन काफी खराब हो जाएगी और बैंक के लिए दोबारा सर्वाइव करना वो काफी मुश्किल हो जाएगा। तो डाटा को सेव करने के लिए हमारी जो बैंक है वो कई तरह के security मेजर्स यहाँ पर इंप्लीमेंट करते हैं ताकि डाटा को चोरी होने से बचाया जा सके, ठीक है। अब वो कौन-कौन से हैं, पहला देखो क्या है, डाटा इंक्रिप्शन। डाटा इंक्रिप्शन क्या होता है बेसिकली, तो इसमें हम लोग जो डाटा होता है, ठीक है, उसको कन्वर्ट कर देते हैं अनरीडेबल फॉर्मेट के अंदर। जैसे मान के चलो अगर हमने यहाँ पर लिखा हुआ है हेलो रमन, ठीक है, तो ये क्या है, रीडेबल फॉर्मेट है, और अगर कोई पर्सन हैक कर लेता है हमारे सिस्टम को तो वो आसानी से पढ़ लेगा हेलो रमन। पर इंक्रिप्शन के अंदर हम क्या करते हैं, इस हेलो रमन ये जो रीडेबल फॉर्मेट है इसको कन्वर्ट करके अनरीडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर हेलो रमन को 0011 यहाँ पर कर दिया, तो अब अगर कोई पर्सन यहाँ पर हैक कर भी लेता है, ठीक है, malware डाल भी देता है, तो वो उसको समझ ही नहीं पाएगा इसका क्या मतलब यहाँ पर होता है। तो डाटा को चुराने के बाद भी उसको सिक्योर रखने के लिए इंक्रिप्शन काफी जरूरी है। उसके बाद क्या है, multi factor authentication. Multi factor authentication का मतलब है कि जब हम किसी यूज़र को उसके अकाउंट के अंदर एक्सेस दे रहे होंगे तो वहाँ पर हम मल्टीपल लेवल्स में उसकी वेरिफिकेशन करेंगे। जैसे आपने कई बार देखा होगा, पहले यूज़र आईडी मांगा, ठीक है, उसके बाद यूपीआई एड्रेस मांगा, अगर मोबाइल फ़ोन्स की बात करें तो मल्टीपल ऑथेंटिकेशन की जा रही है। अगर एक लेवल पे कोई हैक कर भी लेता है तो दूसरे लेवल पे वो फंस जाएगा, फिर तीसरे लेवल पे फंस जाएगा अगर दूसरा भी हैक कर लेता है। तो मल्टीपल लेवल पे जो ऑथेंटिकेशन होती है उससे हम क्या करते हैं, वेरिफिकेशन स्ट्रांग हो जाती है हमारी, हमारी security जो है वो मेंटेन रहती है। उसके बाद क्या है, एक्सेस प्रिविलेज, ठीक है। तो access privilege access privilege control के अंदर हम क्या करते हैं, जो हमारे यूजर्स होते हैं उनको लिमिटेड एक्सेस देते हैं, ठीक है। यानी कि हमारे जो यूजर्स हैं उनको जितना डाटा की जरूरत है उतना ही डाटा दिया जाता है। एक्सेस कंट्रोल का जो मेन पर्पज है वो यही है कि सिर्फ और सिर्फ ऑथराइज पर्सन ही हमारे सिस्टम के अंदर एंटर कर पाए, अनऑथराइज पर्सन नहीं। नेक्स्ट बात करते हैं एक्सटर्नल ऑडिट की। एक्सटर्नल ऑडिट होता है जब हम किसी बाहर वाले से अपनी चेकिंग करवाते हैं। जैसे देखो बैंक है, उसके कई सारे यहाँ पर फंक्शंस वो परफॉर्म कर रहे हैं, तो वो जानना चाहता है ना कि वो सही से काम कर रहे हैं कि नहीं, उसके जो एम्प्लॉयज़ हैं वो सही से काम कर रहे हैं कि नहीं, जो हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट है वो सही से प्रिपेयर हुई है कि नहीं, तो उनकी चेकिंग करवानी ज़रूरी होती है। तो जो वो चेकिंग खुद से करते हैं तो वो होता है इंटरनल ऑडिट, ठीक है। पर जब वो चेकिंग किसी इंडिपेंडेंट पार्टी जो कि उसके मेंबर्स नहीं होते, कोई बाहर का पर्सन होता है, उससे जब ऑडिटिंग करवाते हैं तो वो हमारा एक्सटर्नल ऑडिट जो है वो कहलाता है, ठीक है। तो ये जो ऑडिट होती है इसका मेन पर्पस यही होता है कि हमारी security प्रैक्टिसेस जो कंट्रोल्स हैं, कंप्लायंस है, वो कितने अच्छे तरीके से किए जा रहे हैं, वो चीज़ को देखना यहाँ पर ज़रूरी होता है ताकि बैंक इसके बिहाफ पर बिहेव कर सके। उसके बाद क्या है, I S O I S M certification, ठीक है। अब जर्नी देखो, ये जो I S O I S M S है ये इंटरनेशनल लेवल पे गाइडलाइंस इशू करती है, ठीक है, क्वालिटी को बढ़ाने के लिए, security को बढ़ाने के लिए। तो जब बैंक यहाँ पर इनके सर्टिफिकेशंस लेती है, I S O या फिर I S M की बात करें तो इनकी जो गाइडलाइंस होती हैं उनको मानना ज़रूरी होता है बैंक के लिए। और जब भी किसी बैंक के पास ये वाले सर्टिफिकेट्स होंगे, इसका मतलब क्या हुआ, उसने बेस्ट प्रैक्टिसेस को यूज़ किया है अपने डाटा को सिक्योर करने के लिए, क्योंकि इनको यूज़ करने के बाद ही, इन कंडीशंस को फुल करने, फुलफिल करने के बाद ही उसको यहाँ पर सर्टिफिकेट मिला है। नेक्स्ट बात करते हैं technology of malware detection and control. अब देखो malwares के बारे में हमने ऑलरेडी बहुत पढ़ लिया यहाँ पर। अब बात करते हैं कि उनको डिटेक्ट कैसे किया जाता है, उनको कंट्रोल कैसे किया जाता है, क्योंकि ऐसे ही थोड़ी हमारे सिस्टम को नुकसान पहुंचाने देंगे। तो कई सारी technology जिसमें से सबसे फेमस technology क्या है, anti virus. एंटीवायरस का मतलब क्या है यहाँ पर कि ये जो एंटीवायरस है वो क्या करता है, हमारे सिस्टम के अंदर जितने भी malwares होते हैं उनको आइडेंटिफाई करने के लिए, उनको प्रिवेंट करने के लिए और रिमूव करने के लिए यूज किया जाता है। तो जो भी टेक्निक्स हम पढ़ेंगे उनका ऑब्जेक्टिव तो सेम ही है कि जो भी malware सॉफ्टवेयर है पहले उनको आइडेंटिफाई करो, फिर उसको रोको। अगर मान के चलो वो एंटर कर रहा है, अगर एंटर कर जाता है तो उसको रिमूव कर दो। तो ऐसे ही एंटीवायरस यहाँ पर करता है। अब एंटीवायरस काम कैसे करता है, तो यहाँ पर देखो हमारे पास ना एक पूरा डाटाबेस मेंटेन होता है, यानी कि हमारे सिस्टम के अंदर इससे पहले जो जो malwares थे उन्होंने जो नुकसान पहुंचाया था, उनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे, ठीक है, उनके जो फुटप्रिंट्स है, उनको हमने एक डाटाबेस के अंदर स्टोर करके रखा होता है। तो जो एंटीवायरस है वो क्या करता है, जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं उनको इनके साथ कंपेयर करके देखता है, मैच करके देखता है, और जैसे कोई मैच मिल जाता है, जैसे मान के चलो अगर हमने पहले ही यहाँ पर मान के चलो एक ए नाम का malware था, इसके सारे कैरेक्टरिस्टिक्स जो हमने स्टोर करके रखे हुए हैं, और फिर क्या हुआ, सेम ए malware हमारे सिस्टम पे अटैक कर रहा था, तो एंटीवायरस ने इसको पहले कंपेयर किया इसके साथ कि इसके रिगार्डिंग कोई malware है तो नहीं, और इसको मिल गया कि ये पहले से ही इसने नुकसान पहुंचाया हुआ है, इसके ये कैरेक्टरिस्टिक्स है, अब ये इसको ब्लॉक कर देगा, ये हमारे सिस्टम में एंटर ही नहीं करने देगा, और अगर एंटर कर भी जाते हैं तो इसको डिटेक्ट करके उसको रिमूव कर देगा। नेक्स्ट बात करते हैं सिग्नेचर बेस्ड डिटेक्शन। अब सिग्नेचर बेस्ड डिटेक्शन के अंदर क्या होता है, तो जनरली देखो जब भी कोई malware अटैक होता है हमारे सिस्टम के अंदर, जो हमारी कंपनीज होती है, जो समझदार कंपनीज होती हैं, उनकी पूरी रिसर्च करती हैं, ठीक है, कि malware क्या था, कहाँ से वो रीजन हुआ था उसका, ठीक है, उसने क्या नुकसान पहुंचाया, इस malware के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स थे। तो इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, या फिर आप इसको इसके फुटप्रिंट्स भी कह सकते हैं, जैसे कोई पर्सन होता है उसके फुटप्रिंट चलते हैं तो उसके फुटप्रिंट्स होते हैं, तो जैसे जैसे malware चला था इसके भी फुटप्रिंट्स को हमने यहाँ पर रिकॉर्ड करके रख लिया था। उन फुटप्रिंट्स को हम क्या कहते हैं, सिग्नेचर, क्या कहते हैं, सिग्नेचर, ठीक है। तो हम ये सिग्नेचर यहाँ पर बनाते हैं उनके कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर बाइट पैटर्न के हिसाब से, फिर बाद में उसका कंपैरिजन करते हैं। जैसे सेम हमने एंटीवायरस में किया था ना, तो हम चेक करने के लिए कि कोई malware तो नहीं है हमारे सिस्टम के अंदर, हम कंपैरिजन करते हैं और जब भी हमें कोई सेम कैरेक्टरिस्टिक्स मिल जाते हैं तो अब हम उसको डिटेक्ट कर लेते हैं और उसको रिमूव कर देते हैं। नेक्स्ट क्या है, ह्यूरिस्टिक बेस्ड डिटेक्शन। क्या है, ह्यूरिस्टिक बेस्ड डिटेक्शन, ठीक है। अब ये क्या होता है, तो जो पहली दो टेक्निक यूज की थी वो जो दो, दो टेक्निक है वो ऑलरेडी ऐसे malware जो कि हमारे सिस्टम के अंदर एंटर कर चुके होते हैं, उनका हमारे पास रिकॉर्ड है, उनको डिटेक्ट करने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए यूज किया जाता है। पर कई बार होता है ना कि कोई नया malware आया था जिसके बारे में हमारे सिस्टम को पता नहीं होता, तो उसके बारे में क्या करेंगे, तो उसके लिए यूज किया जाता है ह्यूरिस्टिक बेस्ड डिटेक्शन। अब इसके अंदर क्या होता है बेसिकली मैं आपको बता दूं, कोई भी, कोई भी प्रोग्राम हो, कोई भी malware हो, उसके बिहेवियर को स्टडी किया जाता है। मतलब कोई सॉफ्टवेयर अगर हमने सिस्टम के अंदर एंटर किया है तो वो कैसे बिहेव कर रहा है, कोई सस्पिशियस एक्टिविटी तो नहीं कर रहा है, कोई सस्पिशियस बिहेवियर तो नहीं है उसका, उसको हम यहाँ पर मॉनिटर करते हैं। और जैसे ही हमें कोई सस्पिशियस एक्टिविटी दिखती है, कोई रेयर इंस्ट्रक्शन दिखती है या फिर जंक कोड दिखता है, तो हम उसको malware को डिटेक्ट कर लेते हैं और उसको, उसके ऊपर काम करना शुरू कर देते हैं। उसके बाद क्या है, बिहेवियरल डिटेक्शन। तो ये भी हमारा यहाँ पर किसी नए malware को डिटेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है। तो इसके अंदर हम टोटली किसी भी मॉलिशियस एक्टिविटी को देखते हैं, उसको मॉनिटर करते हैं, उसको बिहेवियर को देखते हैं कि कोई भी प्रोग्राम है अगर हम उसको एग्जीक्यूट करते हैं तो वो कैसे एक्ट कर रहा है, वो सही तरीके से काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है, कहीं कोई मॉलिशियस एक्टिविटी तो नहीं की जा रही है, तो उसको आइडेंटिफाई करके उसको रिमूव करते हैं, ठीक है। तो ये क्या थी हमारी टेक्निक्स थी जिनका यूज करके हम यहाँ पर जो हमारे एंटीवायरस जो malwares होते हैं उनको डिटेक्ट कर पाते हैं, उनको प्रिवेंट कर पाते हैं, उनको रिमूव कर पाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं ओएस वल्नरेबिलिटीज। क्या है ओएस वल्नरेबिलिटीज? और ओएस का मतलब यहाँ पर बता दूं ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में ऑलरेडी हमने पढ़ा था। तो ये क्या था, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर था जो कि हमारे कंप्यूटर के लिए, हमारे कंप्यूटर सिस्टम के लिए बेहद जरूरी होता है और ये हमारे सिस्टम को ऑपरेट करने में हेल्पफुल होता है। अब ओएस के अंदर कई सारी वल्नरेबिलिटीज होती हैं जिनका यूज करते हैं अटैकर्स और वो इन वल्नरेबिलिटीज का फायदा उठा के malware हमारे सिस्टम में डाल देते हैं। अब अगर इन वल्नरेबिलिटीज की बात की जाए तो जो यूनिक्स और लिनक्स है, ठीक है, इनका अगर हम कंपैरिजन विंडोज के साथ करें तो ये काफ़ी सिक्योर माने जाते हैं। मतलब कि इस ऑपरेटिंग सिस्टम को नुकसान पहुंचाना या फिर इसकी, आ, इसकी वल्नरेबिलिटी का फ़ायदा उठाना ये काफ़ी मुश्किल होता है, तो ये काफ़ी सिक्योर माने जाते हैं। पर जो विंडोज़ होते हैं वो इतने ज़्यादा सिक्योर नहीं माने जाते। अब इसके पीछे एक और रीज़न हो सकता है कि जो विंडोज़ है काफ़ी फेमस है, ज़्यादा अटैकर्स की नज़र इसके ऊपर है, तो इनके ऊपर अटैक होने के जो चांसेस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं प्रिवेंटिव कंट्रोल्स की। हम प्रिवेंटिव कंट्रोल्स यहाँ पर कौन-कौन से कर सकते हैं। तो पहला प्रिवेंटिव कंट्रोल क्या है, लेटेस्ट अपडेटेड security सॉफ्टवेयर। यानी कि जो सॉफ्टवेयर हमें यूज करने हैं ना वो लेटेस्ट होने चाहिए और अपडेटेड होने चाहिए, जिसके अंदर antivirus, anti spam, anti firewalls, ठीक है, ये भी अपडेटेड होने चाहिए। नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन विद डाउनलोड। जब भी हम किसी चीज़ को डाउनलोड करते हैं तो बिना सोचे समझे डाउनलोड करते हैं, पर ऐसा नहीं करना है। हमें जो डाउनलोड है वो यहाँ पर सिक्योर जगह से करना है। कोई भी ऐसी जगह जो कि अनऑथराइज हो, अनलाइसेंस्ड हो, अनटेस्टेड हो, उस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड नहीं करना है, क्योंकि उससे हमारे सिस्टम के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट जो है वो पहुंचता है, हमारे सिस्टम को नुकसान पहुंचता है। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं dos and don'ts with reference to malwares. यानी कि अगर हम malwares की बात करें तो कौन सी चीजें हमें यहाँ पर करनी है, कौन सी चीजें हमें यहाँ पर नहीं करनी है, ठीक है। तो पहले यहाँ पर डोंट और डूअर्स दोनों देखेंगे। पहले बात करते हैं डोंट्स की, ठीक है। तो डोंट के अंदर क्या है, don't click on link inside popups, ठीक है। आप जब आप किसी ब्राउजर पे जाते हो, ब्राउजर पे एक्सेस करते हो, तो वहां पर ना कुछ पॉपअप्स विंडोज ओपन होती है, कोई लिंक आपको जनरेट होता है, तो आपको कभी भी उस लिंक पे क्लिक नहीं करना है, क्योंकि उससे malware आपके सिस्टम में आ सकते हैं। उसके बाद हमें क्या करना है, तो जनरली देखो जो भी आपके पास ईमेल आती है या फिर आप ईमेल को सेंड करते हो, ठीक है, तो सबसे पहले आपको उस ईमेल को प्रॉपरली स्कैन करना है कि उसके अंदर कोई भी malware तो नहीं है, क्योंकि उस ईमेल के जरिए हो सकता है आपके इंपॉर्टेंट सिस्टम के अंदर वो malware चला जाए। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, don't click on links in spam mails, ठीक है। अगर आपको कोई भी स्पैम मेल्स मिलता है, ठीक है, मतलब कि मेल आया आपको और लग रहा है कि ये सिक्योर प्लेस से नहीं आया है, तो आपको इस मेल को ओपन नहीं करना है, आपको इसके ऊपर क्लिक नहीं करना है, बल्कि उसको देखे बिना, उसको ओपन किए बिना उसे डिलीट कर देना है। उसके बाद क्या है, don't trust any spam message. कोई भी आपके पास स्पैम मैसेज आता है और कहता है कि मैं एंटी स्पाईवेयर हूँ, anti virus हूँ, तो आपको उसे नहीं मानना है, उसे रिमूव कर देना है, उसे देखना भी नहीं है, ठीक है। उसके बाद जितने भी जंक मेल्स हैं, पॉपअप्स हैं, उनको बिना क्लिक किए, बिना अनसब्सक्राइब बटन पे डाले उसको डिलीट कर देना है। उसके बाद क्या है, किसी भी फ्रीवेयर यानी कि फ्री सॉफ्टवेयर को आपको डाउनलोड नहीं करना है अगर आप प्रॉपरली श्योर नहीं हो कि वो सॉफ्टवेयर सही है या फिर नहीं। क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि ज़्यादातर जो सॉफ्टवेयर के अटैक्स होते हैं वो इन फ्री सॉफ्टवेयर के जरिए ही यहाँ पर होते हैं, ठीक है। फ्री सॉफ्टवेयर हम डाउनलोड कर लेते हैं और उससे वो हमारे सिस्टम के अंदर आए, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। उसके बाद जो अनट्रस्टेड सोर्सेज से मेल आते हैं उन्हें जो है आपको डिलीट कर देना है। उसके बाद क्या है, डोंट इंस्टॉल प्लगइन्स, ठीक है। अगर आपको किसी चीज़ की नीड नहीं है, मतलब किसी सॉफ्टवेयर की नीड नहीं है, तो उसे आपको डाउनलोड यहाँ पर नहीं करना है और आपको समय समय पे अपने ब्राउज़र को अपडेट करना और हमेशा लाइसेंस वर्जन आपको उसका यूज़ करना है। उसके बाद क्या है, किसी भी तरह के एडिशनल फीचर आपको डाउनलोड नहीं करने हैं। मतलब कि अगर आप मान के चलो मूवी देख रहे हो या फिर सॉन्ग डाउनलोड कर रहे हो तो सॉन्ग डाउनलोड करो, उससे एडिशनल अगर कोई कह रहा है कि ये फाइल डाउनलोड कर लो, आपका जो एक्सपीरियंस होगा वो और बेहतर हो जाएगा, मूवी अच्छी दिखेगी, तो वो आपको यहाँ पर नहीं करना है। उसके बाद जितना हो सके, जितना हो सके हमारे जो ईमेल्स हैं उनको digital सिग्नेचर के थ्रू जो है इनक्रिप्ट करना ज़रूरी है, मतलब कि सिक्योर तरीके से आपको यहाँ पर ईमेल भेजने हैं। तो ये कॉमन सी बात है, ज़्यादा इन पे ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो पर बुक में सिलेबस में था तो मैंने आपको यहाँ पर करवा दिया है, तो ये नॉर्मल सी बातें आपको यहाँ पर जो है ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर जो आज का हमारा टॉपिक है वो यहाँ पर ओवर होता है। तो बेसिकली हमने क्या चीज़ें पढ़ी, सॉफ्टवेयर अटैक्स के पढ़े बारे में पढ़ा, जिसके अंदर हमने virus और malwares के बारे में डिटेल में पढ़ा। अगर यहाँ पर मैं कंक्लूड करता हूँ, malware बेसिकली क्या होता है, कुछ सॉफ्टवेयर होता है, कोड होते हैं जिनको हमारे कंप्यूटर सिस्टम को, हमारे नेटवर्क को नुकसान पहुंचाने के लिए बनाया जाता है। तो जो अटैकर है वो अनऑथराइज तरीके से इन malwares को हमारे सिस्टम में पहले एंटर करवाता है, फिर ये जो malwares होता है वो हमारे सिस्टम को प्रॉपरली वर्क नहीं करने देती है और उसके फायदा उठा के जो अटैकर है वो हमारे सिस्टम में अनऑथराइज तरीके से एक्सेस पाया जाता है और हमारे डाटा और information को जो है वो नुकसान पहुंचाता है। क्लियर है? तो आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अगर आपको किसी भी तरह का डाउट आता है तो आप चैट बॉक्स में मैसेज करके पूछ सकते हो, और अगर आपको क्लियर है तो फटाफट से एक बार चैट बॉक्स में मैसेज करके जरूर बता दीजिए कि आपको यहाँ तक क्लियर है। और अगर आप सिस्टमेटिक मैनर में IT security की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो फटाफट से हमारे कोर्स में एनरोल कर लीजिए, जिसके अंदर हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं कंसेप्चुअल वीडियोस जो कि हमारे हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज के मिक्स में अवेलेबल होते हैं। इसी के साथ हम आपको mock test, mega mock test और ई पी डी एफ नोट्स ही प्रोवाइड करते हैं, जिनकी हेल्प से आप इजीली रिवीजन कर सकते हो। और ये जो हमारी लाइव क्लासेस होती हैं वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी मिल जाती हैं। तो अगर आप सिस्टमेटिक मैनर में IT security की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो फटाफट से हमारे कोर्स में एनरोल कर लीजिए। हमारे जो कोर्सेज हैं वो ईजिली एक्सेसिबल हैं। अगर आप एक एंड्रॉइड यूजर हो तो I I B F learning centre application download कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर से। और अगर आप एक आई ओ एस यूजर हो तो माई इंस्टीट्यूट ऐप डाउनलोड कर लीजिए ऐप स्टोर से, और वहाँ पे आपको ऑर्गेनाइजेशन कोड यूज़ करना है जी ई जी के टी। तो फटाफट से इन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, हमारे कोर्सेज में एनरोल कर लीजिए। और अगर आप अभी हमारे कोर्स में एनरोल करते हो तो आपको लगभग 82% का ऑफ मिल जाता है हमारे कोर्सेज पे।
जिसके लिए आपको कूपन कोड यूज़ करना है आशीष। तो फटाफट से इस कूपन कोड का यूज़ करके हमारे कोर्स में एनरोल कर लीजिए और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि हम इसमें एग्जाम से रिलेटेड, क्लासेस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट जो है वो डालते रहते हैं। और अगर आपको भी किसी भी तरह की क्वेरी आती है तो आप इस चैनल पर मैसेज कर सकते हो। तो फटाफट से हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए ताकि कोई इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे मिस ना हो जाए। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाए। तो आज के लिए इतना ही। अगर सेशन अच्छा लगा हो तो सेशन को लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर जरूर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि वो भी सेशन का बेनिफिट ले सके। तो thank you so much everyone, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।